हेलो एवरीवन, तो आज की जो स्टोरी है इसका नाम है I want और ये भी मैंने एनसीईआरटी की बुक में से ली है। स्टोरी भले इंटरेस्टिंग ना हो लेकिन इससे आपको इंग्लिश में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो हमेशा की तरह इंग्लिश में होगी ये स्टोरी, इसको मैं हिंदी में ट्रांसलेट करूँगी और एक एक इंग्लिश के वर्ड का हिंदी में मीन भी समझाऊंगी। इसके थ्रू आप अपनी इंग्लिश की ग्रामर, vocabulary और टेंसेस को इम्प्रूव कर सकते हैं। आज की जो स्टोरी है वो सिंपल present tense में होगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। I want, want की हिंदी होती है चाहना, यानी कि मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ, इस तरीके से ये टाइटल है। तो क्या चाहना है या क्या चाहती हूँ या चाहता हूँ, ये तो जब हम रीड करेंगे स्टोरी को तभी हमको मालूम चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I want to be a big, I मतलब कि मैं, यहाँ पर वांट का मतलब मैंने बताया चाहना, कि मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ। टू बी, टू बी मतलब होता है होना, ठीक है। टू बी, बी का मतलब यहाँ पर होगा होना, बिग यानी बड़ा, कि मैं क्या होना चाहता हूँ या चाहती हूँ। सेज लिटिल मंकी, ये मंकी कहता है, कहता है क्योंकि सेज है, से के बाद में एस लगा है तो वर्ब के साथ एस या एस लगा हुआ रहता है। तो एस तो इसलिए लगा है कि ये सब्जेक्ट है ना, लिटिल मंकी सिंगुलर है, इसलिए वर्ब के साथ एस लगा है। प्लूरल होगा तो एस या एस नहीं लगेगा वर्ब के साथ, जैसे कि सिंपल present tense का रूल है। I want to be big says little monkey, जो छोटा मंकी बंदर होता है वो क्या चाहता है, बड़ा होना चाहता है। तो बी का मतलब हो गया होना या हो जाना। I want, आई मतलब मैं चाहता हूँ, टू बी स्ट्रॉन्ग, और क्या होना चाहता हूँ, स्ट्रॉन्ग यानी कि मजबूत या शक्तिशाली होना चाहता हूँ। A wise woman hears him, him यानी उसको, और अ वाइज, वाइज वुमेन का मतलब औरत हो गया, और वाइज का हिंदी में मीन होता है बुद्धिमान, जैसे कि इंटेलिजेंट, तो उसका मतलब भी हो गया वाइज। हियर्स मतलब सुनती है, सुनती है, वुमेन की बात हो रही है तो वर्ब के साथ एस ई I S लगा हुआ होता है, सिंपल present tense का जैसे रूल है। तो ये सारी स्टोरी आपको सिंपल present tense में मिलने वाली है। तो सुनती है, हिम यानी उसे, जो भी वो बोलता है ना बंदर, उसको सुनती है। इस तरीके से हम हिंदी का सेंस लेंगे। Take this magic wand, wand का मतलब होता है छड़ी, मैजिक मतलब जादुई, तो जादुई छड़ी, मैजिक वॉन्ड का मतलब जादुई छड़ी। दिस यानी यह है, टेक, तो टेक का मतलब है ले लो। अगर टू टेक होता या टेकिंग होता ना तो होता लेना, हिंदी में उसका सेंस होता लेना, लेकिन यहाँ पर टेक है, टेक का मतलब ले लो या लो। दिस मैजिक वॉन्ड, ये ले लो, मैजिक वॉन्ड यानी कि जादुई जो छड़ी है ये ले लो। She says यानी वह कहती है, जैसे इस पिक्चर में ये है शी, she says, says है कहती है, सिंपल present tense है। एंड ऑल योर्स विशेज़, और जो तुम्हारी सारी विशेज़ है ना, विशेज़ मतलब इच्छाएं, कैन जो भी इच्छा है कैन कम ट्रू अब कम ट्रू का मतलब कैन का हिंदी में सेंस लेंगे, सकता है या सकती है मतलब संभावना ऐसी जताई जा रही है। और यहाँ पर है कम ट्रू कम ट्रू का मतलब होता है सच निकलना, कि जो भी तुम्हारी सारी इच्छाएं हैं ना वो क्या हो क्या हो सकती है, सच निकल सकती है। ये है इसमें हिंदी का mean. A giraffe comes by, एक जिराफ होता है, ठीक है, comes by, comes by simple present tense है, इसलिए कम बाय की जगह कम्स बाय आ गया, क्योंकि एक जिराफ की बात हो रही है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए कम के आगे एस लगा है। और इस कम्स बाय का मतलब है गुजरना, एक जिराफ गुजरता है। ही स्ट्रेचेज, अब ये स्ट्रेचेज है ना, स्ट्रेच का मतलब होता है खिंचाव या खींचना, तो हिज यानी जो उसकी क्या होती है लॉन्ग नेक, जो लंबी गर्दन होती है उसको वो खींचता है, खींचता है, ये भी सिंपल present tense है। तो ये स्टोरी आपको सिंपल present tense में मिलेगी, आप खुद से इसको पहचानें। ही ईट्स, ईट्स मतलब खाता है, द स्वीट यानी मीठा या मीठी, लीव्स यानी पत्तियाँ, at the top of the trees, जो टॉप यानी ऊंचाई पे होती है, किसकी ऊंचाई पे होती है, पेड़ की, पेड़ों की ऊंचाई पर जो पत्तियां होती है ना ऊंची जगह टॉप पर यानी ऊंची। अब यहाँ पर एट, एट का यूज़ हुआ है ना, एट का यूज़ जो होता है इसका फिक्स्ड फॉर्मेट होता है। कैसे कैसे हम कहाँ कहाँ पर एट का यूज़ करते हैं मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। जैसे कि एट होम, एट स्कूल, यानी होम से पहले एट लगा है, स्कूल से पहले, इस तरीके से। तो मैं पूरा मैं एक बार बता देती हूँ आपको। At home, at school, at college, at university, ठीक है, इस तरीके से आप एट का यूज़ करेंगे। At the station, at the theatre, at the bus stop, at the airport, at the bottom, at the bridge, at the platform, at the top, ठीक है, ये एट द टॉप आ गया ना, तो ये फिक्स्ड है कुछ फॉर्मेट्स, यहाँ पर एट प्रीपोजिशन का यूज़ होगा। फिक्स्ड जो जगह होती है तो एट द टॉप यानी द टॉप आएगा, उससे पहले एट प्रीपोजिशन का यूज़ होगा। और भी मैं बता देती हूँ, जैसे at a party, at a match, at a lecture, at a conference, तो यहाँ पर भी एट का हमने यूज़ किया है। तो ये आपको याद रखना है, कुछ फिक्स्ड है जगह जहाँ पर हम एट का यूज़ करते हैं। तो वो जो भी पेड़ के ऊपर यानी ऊंची जगह पर ऊपर जो पत्तियां होती थी उसको वो खाता था। कौन? जिराफ की बात हो रही है, मीठी जो पत्तियां थी, पत्तियां होती है, थी नहीं होती है, एक सिंपल present tense चल रहा है ना इसलिए। I want a long neck, अब वो कहता है कि मैं क्या चाहता हूँ, सेज लिटिल मंकी, वो छोटा मंकी कहता है I want a long neck, मुझे तो I want a long neck, मुझे तो लंबी नेक चाहिए, गर्दन चाहिए, यानी चाहता हूँ। पॉप, फिर क्या होता है, पॉप, ये साउंड होता है पॉप। हिज नेक, जो उसकी नेक होती है, ग्रोज लॉन्ग, लॉन्ग यानी लंबी। अब ग्रो का मतलब मैं बता देती हूँ, ग्रो के काफ़ी सारे मीन होते हैं, जैसे कि बढ़ना, हो जाना या पैदा होना या उगना। तो हो जाती है, ऐसा सेंस लेंगे। उसकी जो गर्दन कैसी हो जाती है, लंबी हो जाती है। तो ग्रोज का मतलब उगना नहीं कहेंगे हम, कहेंगे कि हो जाती है। कैसी हो जाती है, लंबी हो जाती है। लाइक जिराफ्स, यहाँ जिराफ के बाद अपोस्ट्रोफी एस लगाए, यानी कि जिराफ की लाइक यानी तरह, बिल्कुल, जस्ट का मतलब बिल्कुल, बिल्कुल जिराफ की तरह हो जाती है।
Little monkey is happy, is यहाँ पर होने का भाव दे रहा है, वो कैसा है? हैप्पी है, यानी कि अब क्या है वो छोटा मंकी खुश है, लिटिल मंकी खुश है। एन एलिफेंट, एलिफेंट से पहले एन आर्टिकल लगा है क्योंकि एलिफेंट में वोवल का साउंड आ रहा है इसलिए। एन एलिफेंट कम्स डाउन, अब कम डाउन, कम्स डाउन तो एस तो इसलिए लगा है क्योंकि एक एलिफेंट की बात हो रही है, सिंगुलर सब्जेक्ट है ना, इसलिए एस लगा है वर्ब के साथ। तो कम डाउन का मतलब होता है उतरना या आना। कहाँ पर आता है? रिवर में आता है, रिवर में उतरता है, टू द रिवर, ठीक है। फिर क्या है? ही फिल्स यानी भरता है, हिज ट्रंक यानी जो उसकी ट्रंक होती है ना उसको फिल मतलब भरना, तो भरता है क्योंकि एस लगा है। विद वाटर, किससे भरता है? वाटर से भरता है। विद का हिंदी में सेंस होता है से, विद क्या है? प्रिपोजिशन है। और इसका जो कॉन्सेप्ट क्या है कि किसी दूसरी वस्तु को भरे, भरे जाने पर या कोई कवर करते हैं ना, किसी चीज़ को कवर करते हैं, तब हम विद का यूज़ करते हैं। तो भरे जाने का सेंस दे रहा है यानी पानी से भरा जा रहा है, तो विद पानी से। He blows it all over himself, himself का मतलब खुद होता है, ठीक है, ऑल ओवर का मतलब सभी तरफ या सब, सभी जगह। He blows it all over himself, blows का मतलब बहुत सारा होता है, लेकिन जैसे पानी छोड़ने का सेंस दे रहा है यहाँ पर, पानी छोड़ता है इट, इट यानी जो ट्रंक का पानी होता है ना वो उसकी सूंड में। अब ट्रंक का मतलब सूंड भी होता है, ठीक है, और ट्रंक का मतलब पेड़ का तना भी होता है, और जो संदूक होता है उसको भी हम ट्रंक कहते हैं, जो बड़े संदूक होते हैं। All over himself, all himself का मतलब स्वयं पर या खुद पर, और ऑल ओवर मतलब सभी जगह या सभी तरफ, अपने खुद पर सभी जगह, अपने ऊपर वो मतलब सारी जगह क्या कर देता है, पानी को छोड़ देता है, बहा देता है खुद के ऊपर। I want to do that too, वो कहता है कि मैं टू डू मतलब करना, आई वॉन्ट मतलब चाहता, दैट यानी वह भी, और टू का मतलब हो गया भी, मतलब मैं वह भी करना चाहता हूँ। सेज लिटिल मंकी, कहता है वो, ठीक है। फिर साउंड आता है बैंग, क्या आता है? बैंग, जस्ट लाइक दैट। अब इस जस्ट लाइक दैट का मीन है ऐसे ही या वैसे ही या बिल्कुल उसी तरह, ठीक है, ये इस पूरे जस्ट लाइक दैट का मीन है। He grows a trunk, grows का मतलब मैंने बताया बढ़ना, पैदा होना या हो जाना या उगना, तो हो जाता है यानी हो जाती है, क्या हो जाती है? ट्रंक एक सूंड हो जाती है। ही इज़ वेरी हैप्पी, वो क्या होता है? खुश होता है। दिस इज़ फन, यह क्या है? फन है। फन का मतलब मज़ेदार, मज़ा या आनंद, इसमें तो मज़ा है, इसमें यह तो मज़ेदार है। ही सेज, वह कहता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट का हिंदी में मतलब है बाद में या फिर। लिटिल मंकी, बाद में क्या होता है कि little monkey sees a zebra, sees यानी सी क्या आ गया, एस लग गया क्योंकि सिंपल present tense है ना, और लिटिल मंकी एक सब्जेक्ट है यहाँ पर, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब के साथ एस आई एस लगता है तो एस लग गया, ठीक है। और जेब्रा किसको देखता है वो? एक जेब्रा को देखता है। आई वॉन्ट, आई वॉन्ट, अब वो क्या चाहता है?
स्ट्राइप्स, तो स्ट्राइप्स मतलब धारियाँ, इसको कहते हैं जो जेब्रा के ऊपर धारियाँ होती है ब्लैक एंड वाइट, उनको कहते हैं स्ट्राइप्स। लाइक यानी जैसे, दोज, दोज वो काफ़ी सारी धारियाँ होती हैं और दूर है इसलिए दोज का यूज़ किया है। तो मैं वो सारी क्या धारियाँ या जितनी धारियाँ ना उसके ऊपर वैसी धारियाँ चाहता हूँ। ही सेज, वह कहता है, विज, फिर साउंड आता है whiz, little monkey has stripes all over his body. All over यानी सभी तरफ या सभी जगह उसके शरीर पर, हिज बॉडी जो उसकी बॉडी होती है, हैज़ यानी होना, स्ट्राइप्स यानी धारियाँ लिटिल मंकी पर, हैज़ यहाँ पर पास होने का सेंस दे रहा है तो उसके पास ये धारियाँ होती है। जस्ट लाइक द जेब्रा, बिल्कुल लाइक यानी जैसे, बिल्कुल जेब्रा की तरह, तरह या जैसे। He is very very happy, अब उसकी कंडीशन बताई जा रही है कैसी है, मतलब वो बहुत खुश है, तो इज़ यानी होना है, हिंदी में है कहेंगे इस इज़ के लिए। He goes to the river to try out his new trunk. He goes, ठीक है, ही गोज यानी जाता है, टू द रिवर, कहाँ पर जाता है, रिवर पर जाता है, टू ट्राई, टू ट्राई कर, टू ट्राई आउट। अब यहाँ पर ये जो ट्राई आउट दे रखा है ना, इस ट्राई आउट का मतलब है टेस्ट करने के लिए, या कह सकते हैं परीक्षण करने के लिए, आजमाने के लिए। हिज न्यू ट्रंक, जो उसकी नई ट्रंक होती है ना, सूंड, उसको आजमाने के लिए वो वहाँ नदी में जाता है, नदी की तरफ। ही लुक्स डाउन, लुक्स यानी देखता है नीचे। He sees himself in the water, वो अपने आप को किस में देखता है, आ, पानी में देखता है, ठीक है, पानी में देखता है। सी का मतलब भी देखना है और लुक का मतलब भी देखना है। ऐसे ही सिंपली हम देखते हैं ना किसी चीज़ को तो सी का यूज़ करते हैं, और ध्यानपूर्वक देखते हैं तो लुक का यूज़ करते हैं। फिर पानी में देखता है, मदर ही क्राइज, क्राइज मतलब चिल्लाना या चीखना, वो चीखता है, चिल्लाता है, हेल्प, ठीक है। अ मॉन्स्टर, मॉन्स्टर का मतलब एक राक्षस। दैट्स नॉट अ मॉन्स्टर, क्या वह मॉन्स्टर नहीं है, सेज हिज मदर, उसकी मदर कहती है, सेज मतलब कहती है, दैट्स यू, तुम हो वह, ठीक है, वह तुम हो। You want a giraffe neck, तुम क्या चाहते थे, एक जिराफ की नेक एंड एलिफेंट्स का trunk and stripes like a zebra, और धारियाँ, धारियाँ किसकी जैसे, जेब्रा की जैसे। डोंट यू रिमेंबर, क्या तुम्हें याद नहीं है, ठीक है, रिमेंबर मतलब याद होना। Little monkey cries and cries, वो रोता है। I look awful he says, अब वो कहता है कि मैं दिखता हूँ, लुक मतलब दिखना, कैसा दिखता है वो, ऑफुल, ऑफुल का मतलब बुरा, भयानक या भद्दा। ही सेज, वह कहता है, I want to be myself again, मैं चाहता हूँ, टू बी यानी होना, माई सेल्फ यानी स्वयं या खुद, अगेन यानी दोबारा से, मैं जैसा पहले था ना वो होना चाहता हूँ, माई सेल्फ यानी खुद स्वयं होना चाहता हूँ जैसे मैं पहले था। तो there is a pop.
A bang and a whizz. तो यहाँ पर इज़ यानी है, क्या होता है, पॉप बैंग और वही सेम साउंड होते हैं। और यहाँ पर देयर का हिंदी में मीन कुछ नहीं है, एज ए सब्जेक्ट इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए देयर का यूज़ हुआ है। Little monkey is himself again, अब वो हिमसेल्फ यानी स्वयं क्या हो जाता है, अगेन यानी फिर से, इज़ यानी है, फिर फिर से वो फिर से वो स्वयं यानी जैसा पहले था ना वैसा हो जाता है। He jumps for joy, he jumps for joy, he यानी वह, जम्प्स यानी कूदता है, फॉर जॉय यानी जॉय से, खुशी से कूदता है, आनंद से कूदता है, इस तरीके से। तो ये जो सेंटेंसेस होते हैं उनको जब हम ट्रांसलेट करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि एक एक वर्ड का हम हिंदी में मीन लें और उसी तरीके से हम उसको आ, हिंदी में एक एक, एक वर्ड को टू द पॉइंट हम बोलें, नहीं, उसको आप अपनी तरीके से भी क्रिएट कर सकते हैं और करना पड़ता है, ठीक है। आगे क्या है, इस तरीके से पिक्चर दे रखी है, स्टोरी बच्चों वाली है लेकिन इससे आप ध्यान से देखेंगे तो काफ़ी कुछ सीख कर जाएंगे। ही थ्रोज, थ्रो मतलब फेंकना, तो थ्रोज यानी फेंकता है, द मैजिक वॉन्ड जादुई छड़ी, इनटू द रिवर, किस में फेंकता है, रिवर में फेंकता है, नदी में फेंकता है। इनटू एक प्रपोजिशन है यहाँ पर, ठीक है, ये इनटू, और इसका यूज़ करते हैं मूवमेंट बताने के लिए। मूवमेंट हो रहा है ना, उसके हाथ में जब छड़ी थी और नदी में जाती है तो मूवमेंट हो रहा है छड़ी का यहाँ से वहाँ जाने में जब फेंका तो। है ही नेवर, ही नेवर यानी कभी नहीं, वांट्स यानी चाहता है, टू बी यानी होना, एनी वन एल्स अगेन, अगेन यानी फिर से, एनी वन का ऐसे मीन लेते कोई भी या कोई व्यक्ति, इस तरीके से, एल्स मतलब और अन्य। He never wants to be anyone else again, अब वो कोई और नहीं होना चाहता है, ठीक है, ये है इस लाइन का मीन। ही यानी वह, नेवर यानी कभी नहीं, वांट्स यानी चाहता है, नेवर कभी नहीं चाहता है, टू बी यानी होना, एनी वन एल्स यानी कोई और, अगेन यानी फिर से, कोई और नहीं होना चाहता वो फिर से, ठीक है, ये है इसका मीन। और एनी वन का ऐसे मीन बताएं तो कोई भी या कोई व्यक्ति के लिए हम एनी वन का यूज़ करते हैं, और एल्स का अलग से मीन ले तो और अन्य, इस तरीके से। तो यहाँ पर ये स्टोरी तो कंप्लीट होती है। स्टोरी यहाँ पे भले इंटरेस्टिंग ना हो, लेकिन अगर आपने ध्यान से इसको देखा है तो स्टोरी से काफ़ी कुछ सीखने को, इंग्लिश में काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।